Age limit not relaxed for Indian Army recruitment, government clear after viral claims. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Defence Point T army updates में। आज की वीडियो में बात करेंगे इंडियन आर्मी की लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में। आप लोगों को बता दें कि देश के किसी भी राज्य से प्रादेशिक सेना, भारतीय सेना और बेल्ट फोर्स से जुड़ी ऑफिशियल जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको बता दें काफ़ी बच्चे के जो क्वेश्चन हमारे यहाँ पर कमेंट भी किए जा रहे थे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कि यहाँ पर दो साल की छूट जहाँ पर दी गई है। काफ़ी सारे यूट्यूब पर भी वीडियोस व्यूज़ के लिए आ रहे हैं कि दो साल की छूट दी गई है, जहाँ पर स्पेशली यहाँ पर गवर्नमेंट्स ने क्लेरिफाई नोटिस जारी कर दिया है। आप लोगों को बता दें कि sharing a screenshot of the fake post on the official Twitter handle, the fact checking agency PIB clarify, यानी कि पीआईबी ने क्लेरिफाई कर दिया है कि कोई no age relaxation have been made in Indian Army, कोई भी 2022 में कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं दी जाएगी। After post started has been relaxation in the age limit of joining Indian Army, the government fact checking body PIB fact check defend the claim calling a fake. The fact check body clarified that no such change has been made in the recruitment process. Sharing a screenshot of the fake post on its official Twitter handle, the fake fact-checking agency asked candidates with cautions. A picture claimed that the Indian government has been two year relaxation in the age limits 2022 army recruitment. This claim is fake. There is no such change in the age limit. Please don't share such fake message pictures. The PIB fact tweeted, यानी कि उन्होंने ट्वीट करके बता दिया है कि यहाँ पर कोई भी चेंज नहीं है। जो आप लोगों की सेम सिस्टम रहा है कि साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल तक जीडी और आप लोगों की अठारह से लेकर साढ़े सत्रह से लेकर तेईस तक क्लर्क टेक्निकल और जूनियर कमीशन ऑफिसर्स के लिए इक्कीस सत्ताईस और ऑल आर्म्स पच्चीस और चौंतीस हमेशा रिलीजियस टीचर्स के लिए, मेडिकल सिपाही परमा के लिए उन्नीस साल से लेकर पच्चीस साल तक उम्र रहती है। आप लोगों को बता दें कि गवर्नमेंट्स ने यहाँ पर क्लेरिफाई तो कर दिया, बट गवर्नमेंट्स अभी तक सोई हुई क्यों है? रिटर्न एग्जाम को क्यों नहीं लिया जा रहा? अगर ट्विटर हैंडल पर इस तरह की खबर फैली कि दो साल की छूट 2022 में मिलेगी, उसे तो क्लेरिफाई कर दिया, बट अभी इसे कब क्लेरिफाई करेंगी कि एग्ज़ाम की डेट क्यों नहीं क्लेरिफाई कर रहे? अगर 28 नवंबर को रिटर्न नहीं होता है तो तमाम बच्चे सड़कों में ही गवर्नमेंट्स को देखने को मिलेंगे। ये आप लोगों को बता दें कि हमारी अपील नहीं है, ये बच्चों की डिमांड है और आपको हम गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि जल्दी से नई रजिस्ट्रेशन, नई भर्तियां स्टार्ट कर दीजिएगा। काफ़ी देर हो गई है नई रजिस्ट्रेशन। नई रजिस्ट्रेशन बंद हुई है 28 अक्टूबर को। 28 अक्टूबर के बाद कोई भी रजिस्ट्रेशन को लेकर नोटिस नहीं जारी हुआ और हमें काफ़ी उम्मीद है कि 15 से लेकर आप लोगों को इंडियन आर्मी के एडमिट कार्ड भी मिलेंगे और नई रजिस्ट्रेशन, नई भर्तियों के फॉर्म फिल होना भी स्टार्ट होंगे। यहाँ पर थोड़ी बहुत हमारे पास सोर्सेज से अपडेट्स पहुँच रही है कि 15 के बाद नई भर्तियों के नोटिफिकेशन भी आना स्टार्ट होंगे और साथ में आप लोगों के भर्तियों के एडमिट कार्ड भी देखने को मिल सकते हैं। हमारा काम आपको क्लेरिफाई वीडियो देना है। बाकी काफ़ी बच्चों के क्वेश्चन रहते हैं कि दो साल की छूट मिलेगी, बट यहाँ पर एजेंसी ने क्लेरिफाई कर दिया है कि कोई भी छूट नहीं मिलेगी, भर्तियाँ जल्दी स्टार्ट होंगी। आपको बता दें कि कोविड का कोई भी यहाँ पर असर देखने को नहीं मिल रहा। हमारा काम आप लोगों को अपडेट्स देना है, रियल जानकारी देना है। हमें ऑफिशियल जो अपडेट्स निकली थी न्यूज़ एटीन के अनुसार आप लोगों को बताई है। डेट ऑफ बर्थ जरूर दोस्तों कमेंट करें ताकि हम आपको बताएं कि आने वाले जो रजिस्ट्रेशन पंद्रह सोलह से शुरू होने वाले उसमें आपका फॉर्म लगेगा या नहीं लगेगा। और आपको डेट ऑफ बर्थ काफ़ी मैटर करती है दोस्तों। मैं डेट ऑफ बर्थ कमेंट करें, हम उसी कमेंट का रिप्लाई देंगे। Simply date of birth comment कर देनी है। और हमारे चैनल की तरफ से दोबारा आप लोगों को इंडियन आर्मी की तैयारी करने वाले और टेरिटोरियल आर्मी की तैयारी करने के वाले के लिए ऑल द बेस्ट. हिम्मत नहीं आ रही है दोस्तों, और रनिंग करते रहें, रनिंग करते रहेंगे तो कामयाबी ज़रूर मिलेगी। और जिन्होंने रनिंग करके मेडिकल क्लेरिफाई कर दिया है वो एग्जाम की तैयारी करें। ट्रेनिंग सेंटर टोटली जीरो खाली है, वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है। आपको बैठे हुए बताया है कि दो हज़ार बीस से ट्रेनिंग सेंटर खाली है और जेकलाई से लेकर ग्रेनेडियर तक तमाम सेंटर टोटली जीरो हैं। और आप लोग एक बार आंकड़ा देखेंगे, एक बार मीडिया रिपोर्ट सर्च करेंगे तो आप लोगों को खुद पता चल जाएगा कि ट्रेनिंग सेंटरों की क्या हालत बनी हुई है। आप लोग ही उन्हें जाके फिल करेंगे। All the best.